Hello friends and dear students, today we will discuss the synthesis of fentanyl citrate. Fentanyl citrate की बात करें तो ये एक एनाल्जेसिक के तरीके से यूज़ किया जाता है और अगर इसका कंपैरिजन करें मॉर्फिन के साथ तो ये इसकी पोटेंसी जो होती है मॉर्फिन से कई गुना ज़्यादा होती है और ये रैपिड ऑनसेट शो करता है, यानी कि लेने के तुरंत बाद जो है ये एक्शन अपना शो कर सकता है और शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन होता है, यानी लंबे समय के लिए इसका एक्शन बॉडी के अंदर नहीं होता। It is also used as anaesthesia, इसको एनेस्थीसिया यूज़ करने के लिए भी हम लोग यूज़ करते हैं। और ये अगर हम इसकी क्लास देखें तो ये एक ओपियाइड एनाल्जेसिक होती है जिसमें उसका केमिकल क्लासिफिकेशन जो है वो है 4 एनिलिनो पिपरिडीन जो है इसके अंतर्गत ही आती है, ठीक है। और अगर इसके IUPAC nomenclature की बात करें तो मैंने इसका IUPAC नॉम जो होता है एक्चुअली वो यही है, लेकिन आपने जो ये ड्रग दी जाती है वो fentanyl citrate के रूप में दी जाती है, तो इसके आगे जो है वो सिट्रेट का भी नाम जो है यहाँ पे लिखा हुआ है, that is N phenyl N 1 2 phenyl ethyl 4 piperidinyl 2 hydroxy 1 2 3 propane tricarboxylate. That is ये स्ट्रक्चर अगर आप नाम से स्ट्रक्चर देखा जाए तो fentanyl का नाम जो है वो यहाँ तक है, ठीक है। इसके आगे जो लिखा हुआ है 2 hydroxy 1 2 3 propane tricarboxylate, that is citric acid, ठीक है। तो ये सिट्रिक एसिड जो है सिट्रेट के फॉर्म में यहाँ पर fentanyl के साथ जुड़ा रहता है, इसीलिए हम लोग डॉट करके इसको लिख रखा है। और ये जो स्ट्रक्चर है आप देख रहे हो ये ट्राई सब्स्टिट्यूटेड एमीन का एक स्ट्रक्चर है, जहाँ पर नाइट्रोजन के साथ जो है पेप्रिडीन जो है रिंग लगी हुई है, यहाँ पे CH2 CH2 और एक फिनाइल रिंग लगी हुई है, फिनाइल रिंग इस नाइट्रोजन पे सीधे लगी हुई है और COC2H5 जो है ये ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है। तो ये टोटल जो है स्ट्रक्चर है किसका, fentanyl citrate का। अब बात करें अगर इसकी Synthesis की, तो इसकी जो Synthesis है वो स्टार्ट की जाती है 4 पिप्रिडाइऑन्स के साथ, यानी कि आपको लेना है 4, ये हो गया हमारा नाइट्रोजन, यहाँ पर डबल बॉन्ड O, ठीक है, this is 4 पेप्रिडोन, ठीक है। और इसकी रिएक्शन हमको करानी है, सॉरी यहाँ पे हाइड्रोजन भी होगा, ये इसकी रिएक्शन हमको करानी है किसके साथ, प्लस CCl CH2 CH2 और यहाँ पर बेंजीन रिंग, यानी कि फेनिथाइल क्लोराइड, ठीक है। फेनिथाइल क्लोराइड के साथ इसकी रिएक्शन करानी है 4 पेप्रिडोन की, जहाँ पर ये H और ये Cl एक साथ चले जाएंगे, ठीक है। और क्या निकालेगा यहाँ से, HCl जो है वो बाहर निकलेगा और ये इसमें पूरा का पूरा ग्रुप जो है ये इस H को रिप्लेस करके यहाँ पर जुड़ जाएगा। तो जोड़ दीजिए, डबल बॉन्ड O, sorry यहाँ पे नाइट्रोजन है, ठीक है। अब इसी पे ये पूरा का पूरा ग्रुप जुड़ जाएगा, CH2 CH2 और ये हमारा C6H5, ठीक। अब ये जब जुड़ गया तब इसी समय इस स्टेप में हम लोगों को लेना होगा यहाँ पर H2N और यहाँ पर benzene ring, that is what is this, अगर आप इसको ध्यान से देखें तो it is aniline, ठीक है। एनिलीन जब हम लोग लेंगे तो एनिलीन के साथ ही साथ यहाँ पर हमको लेना पड़ेगा as a solvent para toluene sulfonate acid, ठीक है। इसको PTSA भी जो है वो बोलते हैं, पैरा TSA या पैरा टोलुइन सल्फोनेट एसिड, ये आपको लेना है। तो सिंपल सी चीज़ें क्या होगा, ये H और सॉरी ये O और ये 2H2 that is पानी निकल जाएगा, ठीक है। और ये पूरा का पूरा जो नाइट्रोजन एंड एनिलीन के साथ ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर जुड़ जाएगा। तो जोड़ दीजिए CH2, बाकी सब कुछ वैसे के वैसे ही है, ठीक है, बाकी सब कुछ वैसे के वैसे ही रख दीजिए जैसे था। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, double bond N, double bond क्यों लगेगा, क्योंकि O निकला है और दो H निकले, और इसके साथ क्या लगा हुआ है यहाँ पर बेंजीन रिंग लगी हुई है, तो ये ऐसे ही रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर हमको करना है रिडक्शन, और रिडक्शन करने के लिए हम लोग बहुत ही अच्छा reducing agent lithium aluminium hydride, या फिर हम लोग ले सकते हैं इसके साथ ही साथ, अगर आपके पास वो नहीं है तो अवेलेबल, तो सोडियम बोरोहाइड्रेट ले सकते हैं आप लोग, ठीक है। NaBH4 या LiAlH4, इनमें से कोई भी ले लीजिए, तो रिडक्शन होगा, ठीक है। और ये जो रिडक्शन होगा तो इस डबल बॉन्ड को हमको ख़त्म करना है, यानी इस नाइट्रोजन के ऊपर एक H आ जाएगा और इस रिंग के ऊपर एक जो है H लग जाएगा। तो लगा लेते हैं, ये हो गया। अब यहाँ पर एक H आ गया, इस नाइट्रोजन पर एक H आ गया, ठीक है। और यहाँ पर क्या लगा हुआ है, हमारी बेंजीन रिंग पहले से लगी हुई थी, और यहाँ पर भी CH2 CH2 benzene ring यहाँ पर भी लगी हुई है। अब सब कुछ लगभग तैयार है। अब इसमें हमको बस खाली यहाँ पर इस H को रिप्लेस करना है और COCH2 group लाना है। तो इसके साथ हम लोग ले लेंगे यहाँ पर अपना प्रोपेनोइक एनहाइड्राइड। प्रोपेनोइक एनहाइड्राइड जो होता है वो कुछ इस तरीके का होता है, C2H5 C double bond O O C double bond O C2H5, ठीक है। इसका नाम है प्रोपेनोइक एनहाइड्राइड। तो प्रोपेनोइक एनहाइड्राइड को हम लोग जब लेंगे तो यहाँ से H निकलेगा, ये H will be gone to here, ठीक है। ये H plus अगर इसको हम लोग यहाँ पर दे दें तो ये H जो है इसको अटैक करा दीजिए इस O के साथ यहाँ पर नीचे, ठीक है। और ये जो पूरा का पूरा ग्रुप है ये निकल जाएगा, निकाल देते हैं, किस फॉर्म में निकलेगा ये, प्रोपेनोइक एसिड के फॉर्म में, प्रोपेनोइक एसिड, ठीक है, प्रोपेनोइक एसिड जो है वो बाहर निकल जाएगा और ये पूरा का पूरा ग्रुप COC2H5 का यहाँ पर जुड़ जाएगा। तो जोड़ दीजिए, ये हो गया N CH2 CH2, ठीक है, और यहाँ पर N, यहाँ पर हमारा ये बेंजीन रिंग लगी हुई थी और इसी पे जुड़ गया COC2H5। तो COC2H5 ये, और ये क्या बन गया हमारा, fentanyl बन गया। और अब इस fentanyl को अगर हम लोग सिट्रिक एसिड के साथ रिएक्ट करा दें, जैसा कि हमने ऊपर रिएक्शन में लिख रखा है, तो ये क्या बन जाएगा, fentanyl citrate, ठीक है। तो fentanyl की जो synthesis है वो आपको फिर से एक बार देखनी चाहिए कि 4 पेप्रिडोन के साथ जो है 4 पेप्रिडोन लेना है, उसके बाद फेनेथाइल क्लोराइड लेना है, जहाँ पर ये Cl और ये H आपस में निकल जाएगा HCl बना करके, और ये पूरा का पूरा ग्रुप यहाँ पर जुड़ जाएगा। जोड़ दिया हमने। फिर हम एनिलीन लेके आएंगे, यहाँ से H2, यहाँ से O का निकलेगा, पानी निकलेगा, और ये जो रिएक्शन है वो पैराटॉलविन सल्फोनेट एसिड के प्रेजेंस में करानी है हमको, ठीक है। और इसके बाद ये जो पूरा का पूरा एनिलीन है वो यहाँ पर जब जोड़ लेंगे आप, ठीक, डबल बॉन्ड N आ जाएगा, वो हट जाएगा यहाँ से। फिर हम लोग क्या करेंगे, रिडक्शन करेंगे in the presence of lithium aluminium hydride, और यहाँ पर एक H यहाँ पे और एक H nitrogen के पास, क्योंकि अगर ये डबल बॉन्ड खत्म करना है तो दोनों जगह पे हमको क्या जोड़ना होगा, हाइड्रोजन जोड़ना होगा, रिडक्शन हो गया। और इसके बाद फिर हम लोग जो है यहाँ पर प्रोपेनोइक एनहाइड्राइड के प्रेजेंस में रिएक्शन कराएंगे, ये हाइड्रोजन यहाँ से निकलेगा और इस O को मिलेगा, ये पूरा का पूरा ग्रुप बाहर हो जाएगा इन the part of क्या, प्रोपेनोइक एसिड के रूप में बाहर निकल जाएगा, और आपको क्या मिलेगा, ये COC2H5 जो है यहाँ पर जुड़ जाएगा और आपको क्या मिल जाएगा, fentanyl. और ये जो fentanyl है अगर इसकी रिएक्शन हम लोग सिट्रिक एसिड के साथ करा दें तो ये क्या बन जाएगा, fentanyl citrate, जैसा कि ऊपर जो है बन रहा था, ठीक है। fentanyl हमको चाहिए बट fentanyl citrate के साथ करा देंगे तो सिट्रिक एसिड के रूप में इसको मिल जाएगा सॉल्ट के फॉर्म में। तो ये थी synthesis of fentanyl citrate. इससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, मैं उसको आंसर करने की कोशिश करूंगा। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।